हेलो फ्रेंग्स आज हम लोग एक यूज बंगलो देखने के लिए आया है यह स्पेशियस बंगलो बना है 4000 स्क्वेर फीट में प्लॉट एरिया 4000 स्क्वेर फीट है बिल्ट अप एरिया 2800 यह कवर किया हुआ इसका कारपाकिंग है काफी पेड वगएरा लगा कर यहाँ पर गार्डन बनाया हुआ है इस सामने का जो एरिया आप देख रहे हो इसे आप पाकिंग बना सकते हो टाइल्ज और थोड़े एक्स्टेंड करके यहाँ तो इसे गार्डन भी पुरी तरीके से बना सकते है यह सारा एरिया भी ओपन छो अंदर चलके यह बंगलो देख लेता है कि अंदर से कैसा नज़र आता है इस ट्वेसिंग एंट्री है इसका यह है इसका हॉल इस टेरकेस उपर की तरफ जाती है यहाँ पर दो और बेडरूम्स है जल्दी जाएंगे हम वहाँ पर लफ्ट साइड से शुरू करते है यहाँ पर एक छोटा सा स्टोरूम दिया हुआ है यह इस वक पूरी तरह से एमटी है यह है इसका बेडरूम बेडरूम नमबर वन ऊपर की तरफ लॉफ्ट दिया हुआ है एक्स्ट्रा स्टोरेज के लिए वाश्रूम काफी बड़ा दिया हुआ है यहाँ पर यह बेदिंग डब है पीछे की तरफ इंडियन टॉयलेट है हर वाश्रूम के अंदर एक जीज़र लगाया हुआ है वाश्मेसन यहाँ पर कॉमन टॉयलेट यह है इसका किचिन के लिए हॉल से भी एंट्री है जो हॉल से आप आते हो तो हॉल से भी एंट्री है यहाँ पर किचन में क्याबिनेट बनाए हुआ है किचन में भी लॉफ्ट है यह पीछे का गार्डन एरिया एक्स्ट्रा वाटर टैंक है यहाँ पर तो आई यह उपर चलकर बेटरूम्स देख लेते हैं हाइट अल्मोस्ट बारा स्वेर बारा फीट सेटी डोर दिया हुआ है उपर की तरफ दो टैरेस है एक बड़ा टैरेस है एक छोटा टैरेस है जैसे यह आप फर्स फ्लोर उपर आते हैं यहाँ पर खोड़ा ओपन स्पेस चोड़ा है यह है इसके साथ अटैरेस यहाँ पर यह नीचे पोमो ग्रानेट जिसे अनर कहते है उसका पेड़ लगाया हुआ है और अभी इसके फ्रूट्स आ रहा है इसके फ्रूट्स अभी निकाले हुए है यहाँ पर भी टैरेस के लिए सेफटी डोर है लगाया हुआ वाशिंग मशीन के लिए इनलेट आउटलेट यह है बेडरूम नमबर टू विद अटाश टैलेट यहां से भी आपको गार्डन एरिया नजर आएगा मैक्सिमम यहाँ पर नारियल के पेड लगाया हुआ है और यह बैक एरिया एक्स्टा वाटर टैंक है यहाँ पर फिटेड यह है इसका बेडरूम नमबर ट्री काफी स्पेशिस साथ ही आटाइच ट्वालेट वाश्रूम एं ट्वालेट यहाँ पर भी एक डीजर लगाया हुआ है और इस बेडरूम के साथ में भी एक टैरेस है यहाँ पर भी सेफटी डोर लगाया हुआ है यह एक चोटा सा टैरेस है यहाँ पर दिया हुआ ब्रिल वक किया हुआ है असका यह सेफ्टी डोर यह पुरा गार्डन एरिया है ग्रीनरी काफी है यह आपर इस प्रापटी में सरफ क्लीनिंग की जरूरत है प्राफी अच्छा मिंटेन किया हुआ है पेंट भी नया ही दिख रहा है कुछ टाइम पे लेकिया हुआ इस प्रापटी की और ज़्यादा जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा ऐसे और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और बेल आइकन दबाना ना बुट हम डेटीक एग नया वीडियो लेकर आते हैं हमारे वीवस के लिए तैंक यू